अभी आते हुए मैं सोच रही थी कि हम लोग ये वीडियो शूट क्यों करते हैं। पब्लिक तो ऑलरेडी इतनी अवेयर है, डॉक्टर गूगल भैया है ना, फिर हम क्यों ये शूट करते हैं? फिर मेरे दिमाग ने कहा, गूगल में देखोगे क्या, आइडिया तो हमें ही देना पड़ेगा। दूसरी बात, जो आपको पता है वो बार-बार क्या बताना, बताना तो वो चाहिए जो नया डेवलपमेंट आया हो। तो हम ऐसा कुछ क्यों ना करें जो हमारे कल्चर को, हमारे बिलीव्स को साइंटिफिकली प्रूव करता हो और अभी-अभी साइंटिफिकली आया हो। आप ही देखिए, डायबिटीज़, हाइपरटेंशन, कार्डियक डिजीज़ कितना बढ़ गए हैं, अड़ोस पड़ोस हर घर में पाए जाते हैं। 1950 के पहले ये सब भाग्य पर डाल दिया जाता था, हमारा भाग्य ही खराब था, हमें बीपी हाई हो गया। 1950 में जब जीन का स्ट्रक्चर पता लगा तो सब कुछ जेनेटिक हेल्थ पे डाल दिया गया। और देखिए मज़ा तो तब आया जब 1980 में, 1980 में एपिजेनेटिक वर्ड का और उसके बारे में पता चला। अब मैं इस रूम में बैठी हूँ, कंफर्टेबल हूँ, एसी चल रहा है, बिल्कुल अच्छी हवा है, कोई पोल्यूशन नहीं है, तो मैं कंफर्टेबल हूँ। इसी तरह ये मेरा एक्सटर्नल एनवायरनमेंट है। बच्चे का एक्सटर्नल एनवायरनमेंट क्या होता है pregnancy के दौरान? जो उसकी मदर उसको देती है। यदि मदर का इंटरनल एनवायरनमेंट, जो कि बच्चे का एक्सटर्नल एनवायरनमेंट है, उसको हम डी डीपोल्यूट कर दें तो बताइए बेबी पर क्या इम्पैक्ट आएगा। यही बात एपिजेनेटिक प्रूव करती है। जीन्स तो वो हुए जो आप अपने बेबी को देते हैं, उसकी कोडिंग को कोई नहीं बदल सकता, लेकिन उसके चारों ओर जो माइक्रो एटमॉस्फेयर है, एपिजेनेटिक है, जो उस जीन की डिकोडिंग को चेंज कर सकता है, वो आप बदल सकते हैं। कैसे? यही तो देखिए कितनी इंटरेस्टिंग बात है। Pledging of pregnancy, pledging in pregnancy, and you can self program the future health of your baby. Pledging means क्या होता है? संकल्प लेना, व्रत लेना। अब अगले महीने इतने फेस्टिवल्स हैं, अभी चालू हो जाएंगे नेक्स्ट वीक से। हम क्यों फास्टिंग करते थे, हम क्यों व्रत करते थे? एक संकल्प ही तो लेते थे। फास्टिंग का वर्ड मीनिंग होता है कुछ खाना नहीं, कुछ पीना नहीं। हमने उसे व्रत में कन्वर्ट करना है, संकल्प लेना है। क्यों लेना है ये संकल्प? इस रिलीजियस इंटरमीडिएट फास्टिंग के संकल्प से हम प्रेग्नेंट लेडी की बॉडी को डिटॉक्सिफाई कर सकते हैं, उसको पॉजिटिव वाइब्स दे सकते हैं, उसकी इनर स्ट्रेंथ को जगा सकते हैं। ये सब चीज़ें हम बेबी को कम्युनिकेट करते हैं और उसकी हेल्थ को इम्प्रूव करते हैं।
साथ ही ये करने से उनका एक बॉन्डिंग टू फैमिली बढ़ता है, एक सेटिस्फेक्शन बढ़ता है। आप बेबी के एक्सटर्नल एनवायरनमेंट को, एपिजेनेटिक को इम्प्रूव करते हैं, बेबी की हेल्थ को, उसके कॉग्निटिव बिहेवियर को, उसकी मेंटल हेल्थ को इम्प्रूव करते हैं। जब ये बच्चे बड़े होते हैं, एडल्टहुड में आते हैं, तब इन चीज़ों का असर पता लगता है। अब आप पूछेंगे, वाह भाई, प्रेग्नेंट लेडी फास्टिंग कर सकती है, संकल्प ले सकती है, व्रत कर सकती है? जी हाँ, बिल्कुल सेफ है, साइंटिफिकली प्रूव्ड है। और आप जानते हैं ये सब स्टडीज़ रोज़ा जो लोग रखते हैं उन लेडीज़ में हुई हैं। आप व्रत कर सकती हैं, आप संकल्प के साथ कर सकती हैं, आप इंटरमीडिएट फास्टिंग कर सकती हैं, ये आपके लिए बिल्कुल बिल्कुल सेफ है। केवल एक ही कंडीशन है कि आपका व्रत एक प्री प्लान शेड्यूल के मुताबिक होगा, जो आपको अपने ट्रीटिंग डॉक्टर और अपनी न्यूट्रिशनिस्ट के साथ मिलकर पहले से बनाना होगा, ताकि आप जो भी न्यूट्रिशन उस दौरान लें वो क्वालिटेटिवली एंड क्वांटिटेटिवली आपके लिए और आपके बेबी के लिए सफिशिएंट हो। आपको पूरी कैलोरीज मिलें, पूरी न्यूट्रिशन मिले, कस्टमाइज्ड होगा ये सब काम। उसके बाद आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप करके तो देखिए, आपको अंदर से जो फील आएगा, एक स्पिरिचुअल वेलबींग का फील आएगा, वही आप अपने बेबी को कम्युनिकेट करने वाली हैं। और उसके बाद आप उसको हेल्थ, उसकी मेंटल हेल्थ, उसकी फिजिकल हेल्थ उसको गिफ्ट करने वाली हैं। अब यदि आप फास्ट कर रही हैं, एक संकल्प लेके कर रही हैं, तो आप उसको कब रोकें? वार्निंग साइंस क्या हैं कि आपको ये पता लगे नहीं अब मुझे इसे तोड़ना है और मुझे कुछ खाना है? यदि आपको स्वेटिंग होती है, यदि आपका बीपी लो होता है, यदि आपको बेबी की मूवमेंट कम पता चलती है या आपको चक्कर आते हैं, तो आप अपने फास्ट को ब्रेक करेंगी। आपको यदि कोमॉर्बिडिटीज़ हैं, suppose you are diabetic, you are hypertensive, तो आपको तभी करना है यदि आपका डॉक्टर आपको मेडिकली फिट डिक्लेयर करता है और आपका शेड्यूल आपकी कोमॉर्बिडिटी के हिसाब से ही प्लान किया जाएगा। ये जो भी बातें मैं आपको बता रही हूँ ये सब साइंटिफिकली प्रूव्ड है। हमारे पहले माइथोलॉजी में इसे गर्भ संस्कार कहते थे और अब हम भी उसे गर्भ संस्कार कहते हैं और उसे इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं, ठीक है ना। ये सब बातें आप कर सकती हैं। हमारे पार्ट टू में आप देखिएगा, हमारी न्यूट्रिशनिस्ट आपको बताएंगी कि कैसे डाइट प्लान होता है इसके दौरान, और फिर आप करिए। एंड मुझे पूरा विश्वास है कि आप अपने बच्चे के लिए एक बहुत ही अच्छा उसका सेल्फ प्रोग्रामिंग उसकी हेल्थ का खुद करेंगी। Thank you.